दोस्तूं आपको भी पता होगा कि आजकल के मोडन जमाने में खास कर गए शहरी क्षेत्रु में लोगों को कुट्टा पालने का बड़ा सोक होता है। कुट्टे को इतना प्यार महबद करते हैं मानों वो फैमिले का मेंबर हो और करणा भी चाहिए क्योंकि जानवरों को भी उनका पूरा हक है। इंसानों के बीच अच्छे से जीने का राइट लेकिन क्या आप जानते हैं कुट्टू से जुड़े कुछ अनोकी बात हैं और कुट्टू से जुड़े हमारे भारत के समीधान और कानून में कुट्टू को क्या-क्या राइट्स यानि कि क्या-क्या अधिकार मिले हुई है आईए जानने की कोसिस कर दें, डोग्स यानि की कुत्तों के बारे में बड़ी ही दिल्चस्प बातें जो हमारे कानून में अधिकार के रूप में मिली हुई हैं कुत्तों को, जहां कुत्ते भी किसी मौल वगरा की लिप्ट में जा सकते हैं, कुत्तों के लिए भी सरकार ने क पालने का अधिकार आपको नहीं है आईए देखते हैं जानवरों के कुछ ऐसे ही अधिकार बड़ी इंट्रेस्टिंग और इंफॉर्मेशन जनरल नोलेज की बाते आपको जानने मिलने वाली हैं सो वीडियो को ध्यान से पूरा देखते रहिएगा सबसे पहले तो मैं आपको अधिकार चीज का इंजिक्षन देना और जहरीला खाना परुस्तना भी गेर कानूनी है कुत्तों के प्रती करूरता निवारन अदीनियम 1960 की धारा 3 के अंतरगत आता हैं हाती, ओंट, गोडे, खचर, बेंस या गाए इनको 50 रुपे से अधिक मुल्ले के किसी जीवजनतु को जहर देना उसे विकलांग करना भी गंबीर अपराद हैं इसके लिए 5 साल तक का कारवास और आर्थिक दंड दोनू दिया जा सकता हैं देखें कुत्तों से जुड़ी कुछ दारा हैं धारा 428 कहती हैं कि पसूं को मारना, जहर देना, अफाइच करना बिल्कुल कानूनर अपराद हैं इसके दार दो साल के केद हो सकती हैं, जेल हो सकती हैं आपको आर्थिक दंड या दोनू हो सकती हैं अगर आप ये अपराद धारा 429 के अंतरगत करते हैं तो आपको 5 साल की सजा आर्थिक दंड या दोनू हो सकते हैं अच्छा, Animal Welfare Board of India की गाइडलाइन्स के मताबिक किसी सोसाइटी की लिप्ट में खुत्ते भी आ जा सकते हैं जहां आप जा रहे हो वहां आपका डोगी जा सकता है पेड डोक्स के लिए कुछ और गाइडलाइन्स देखें आप मालिक पर जिम्मेदारी होती है कि कुट्ते रात में ना भौके एसा नहीं कि आपका कुट्ता अगर रात में भौक रहा तो पडोशे की नीन कराब हो रहे हैं तो ये आपकी जिम्मेदारी है कुट्ते को हेल्धी और साप रखना भी आपकी जिम्मेदारी है पडोश्यों की नीन में खलल नहीं पढ़ना चाहिए ये सुनिश्जित करें कि कुट्टे को आप समय समय भर वेक्षिन लगाते रहें बाहर ले जाने से पहले कुट्टे के गले में पट्टा जरूर बांदें वहीं अगर आप किसी अपार्डमेंट में रहते हैं उसमें आने जाने के लिए आप लिप्ट का इस्तेमाल कुट्टे के लिए भी ले सकते हैं और कुट्टे से आप कभी किसी पब्लिक प्लेस को गंदा नहीं करवा सकते हैं ऐसा नहीं कि आपका कुट्टा वहां लेटरिंग कर रहा है पब्लिक प्लेस में अगर आपका खुता कहीं गंदगी फेला था तो बालिक को साफ करणा पड़ेगा आलिया का एक डेटा देखे दोस्तूं केरल रज्जी का देखा है सिरिफ ये पिछले 5 साल में 8 लाक लोगों को खुते ने काटा है विश्यू स्वास्ते संगिचन की एक रिपोर्ट के मुदाबिक दुनिया भर में रेबीच से जो जितनी मोते होती ना उनमें से अकेले भारत में 36% मोते होती है इसमें भी दिलचस्प बात ही है कि बंदर बिल्ली या किसी दूसरे जानवर के मुकाबले रेबीच से होने वाली मोतों में 99% कुते के काटने से होती है अच्छा कुत्तूं का एक और अधिकार देखिया आप आवारा कुत्तूं को मारना भी अपराद है IPC की धारा 428, 429 और PCA Act 11 के मुताबिक आवारा कुत्तूं को आप मार पीट नहीं कर सकते हैं इनकी रोग थाम के लिए नस्बंदी की जा सकती हैं आवारा कुत्तूं को परिशान करने पर आप अपने नजदे की थाने में शिकायद दे सकते हैं अच्छा दोस्तूं के काटने से जुड़ा एक दिल्चस शोध देखियां कि महिलाओं से अधिक पूरुसूं को काटने की निर्बर करता है कुत्ते को देखकर गबराने से उसके काटने का रिश्क भी बढ़ जाता है जबकि इसी तरह के एक अधियन में ये भी बताया गया कि बिल्ली जो हैं वो पूरुसू की दुल्ना में महिलाओं को अधिक काटती है मतलब बड़ा ही अजीब सा फेक्ट है राइट लेकिन ये साइन्टिफिक रिसेर्च पर आधा रहते हैं कभी-कभी सरीर केखिस को लक्वा भी माड़ जाता है इसके अंतिम फेज में पीडित को हाइड्रो फोबिया हो जाता है हाइड्रो फोबिया साइंटिफिक लेंगवज में उस बीमारी को कहते हैं जिसमें वेक्ति को पानी से डर लगने लगता है। पानी पीने से ही नहीं बिलकि पानी को देखने से डर लगने लगता है। कई बार पीडित को लाइट से भी डर लगता है। और वेक्ति की मौत भी हो सकती है। तो ये कुछ दिल्चस्प बातें कुट्टों को लेकर उम्मीद आपको जरूर जानने मिली होगी वेसे दोस्तों आप मुझे कमेट करके बताईए कि क्या आपको भी डोग पालने का सोक हैं आप कौन सी परजाती का गुत्ता रखना पसंद करते हैं या लाने की सोच रहे हैं लेट में नो इन दे कॉमेंट बॉक्स इस वीडियो को लाइक और शेयर करना हमारे चैनल डीलस न्यूज को सस्क्राइब करके बेल आइकोन भी जरूर दबा देना ताकि आपको रोजाना के ताजा अपडेट्स और काम के खबरें तुरंत आपके मुबाइल पर मिलती रहेगी थेंक्यू टेक केर गुडबाई जै हिंट जै बारत